neet paper leak को लेकर supreme court का फैसला आ गया। अब नीट की परीक्षा दोबारा नहीं होगी। supreme court के फैसले के साथ ही लाखों स्टूडेंट्स का इंतजार भी खत्म हो गया। supreme court ने neet ug मामले पर अपने फैसले में कहा कि पेपर लीक व्यापक स्तर पर नहीं हुआ है, इसलिए नीट की दोबारा परीक्षा कराने की मांग खारिज की जाती है। supreme court में सीजेआई की बेंच ने साफ तौर पर कहा कि अदालत का निष्कर्ष है कि neet paper leak systematic नहीं है। supreme court ने neet paper leak, गलत प्रश्न पत्र के वितरण और भौतिकी के एक प्रश्न के गलत विकल्प के लिए अंक देने के मामले में NTA यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ढुलमुल नीति की आलोचना की। NEET UG retest कराने की मांग वाली याचिकाओं पर शुक्रवार को विस्तृत फैसला सुनाते हुए supreme court ने कहा कि हजारीबाग और पटना के अलावा NEET UG 2024 परीक्षा में कोई सिस्टमेटिक सेंध नहीं हुई है। कोर्ट ने कहा कि NTA को बार बार अपने फैसले नहीं बदलने चाहिए क्योंकि यह केंद्रीय संस्था पर अच्छा नहीं लगता। CJI dy chandrachud ने कहा कि सरकार द्वारा गठित कमेटी को किसी भी गड़बड़ी को रोकने और उसका पता लगाने के लिए कदम सुझाने चाहिए। CJI Chandrachud ने कहा कि NTA के साथ मिलकर कमेटी को एक ऐसा तरीका भी ढूंढना चाहिए जिससे पेपर बनाने से लेकर उसकी जांच करने तक हर प्रक्रिया पर कड़ी नजर रखी जा सके। साथ ही प्रश्न पत्रों के रखरखाव और स्टोरेज आदि की जांच के लिए एक सौंप को भी सुव्यवस्थित किया जाना चाहिए। CJI dy chandrachud ने कहा कि सरकार द्वारा गठित कमेटी को किसी भी गड़बड़ी को रोकने और उसका पता लगाने के लिए कदम सुझाने चाहिए। CJI Chandrachud ने कहा कि NTA के साथ मिलकर कमेटी को एक ऐसा तरीका भी ढूंढना चाहिए जिससे पेपर बनाने से लेकर उसकी जांच करने तक हर प्रक्रिया पर कड़ी नजर रखी जा सके। साथ ही प्रश्न पत्रों के रखरखाव और स्टोरेज आदि की जांच के लिए एक सौंप को भी सुव्यवस्थित किया जाना चाहिए। CJI Chandrachud ने कहा कि पेपर को खुले ई रिक्शा के बजाय real time electronic lock system के साथ बंद वाहन में भेजे जाने की व्यवस्था पर विचार किया जाए। साथ ही कमेटी छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य सहायता कार्यक्रमों के लिए योजनाओं की सिफारिश करेगी। छात्रों पर मनोवैज्ञानिक प्रभाव का आकलन भी करेगी। कमेटी NTA सदस्यों, परीक्षकों, कर्मचारियों आदि के प्रशिक्षण की व्यवहार्यता पर विचार करेगी ताकि सभी परीक्षा की अखंडता को अच्छी तरह से संभालने के लिए सुसज्जित हों।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।